आतिशी जी भावुक हो गई। मनीष सिसोदिया इन सब के सीनियर लीडर्स हैं, लीडर हैं, पार्टी में भी मतलब बहुत बहुत ऊपर कद है मनीष सिसोदिया का बाकी तमाम लोगों से। हाँ बताइए सर, हर्षवर्धन जी बाहर आ गए मनीष सिसोदिया, केजरीवाल जल्द आएँगे।
नहीं बहुत नहीं, अब दूसरी लाइन आप लगा दिया, हम जवाब देने वाले तब तक आपने जैसे कहते हैं गाड़ी के आगे काट रख दिया आपने, अब दूसरा बोलना पड़ेगा।
बोलिए बोलिए बोलिए।
खैर पहला वाला बोल देता हूँ। ये इसमें ये बिल्कुल ठीक बात है और ये तो होना ही चाहिए। अगर एजेंसी एक समय के बाद ट्रायल नहीं शुरू कर सकती, आप बार बार ये नहीं कह सकते कि भैया ये निकलेगा तो गवाहों पर, तथ्यों पर, सबूतों से छेड़छाड़ कर, अगर इतना ही छेड़छाड़ कर लेगा तो फिर एजेंसी किस काम की है। मेरा ये बहुत स्पष्ट मानना है, किसी भी, चाहे वो हाई प्रोफाइल मामला हो या लो प्रोफाइल, लो प्रोफाइल वाले में बेचारों को जमानत नहीं मिलती। वो जब तक रहता है जेल ही में रहते हैं, उनके लिए कोई मारामारी भी नहीं करता, उनके लिए हम लोग टीवी पर डिबेट भी नहीं करते।
सही बात है।
हाई प्रोफाइल में होती है तो उस बहाने थोड़ी न्याय की बात हो जाती है। मेरा ये मानना है कोई भी ऐसा मसला है उसमें आप एक समय के बाद जमानत दीजिए, तय समय में वो ट्रायल पूरा कीजिए, जो न्याय का सिद्धांत है उसके तहत मनीष सिसोदिया को जमानत मिली है, अच्छी बात है। मेरिट पर कोई चर्चा नहीं, उस फैसले में कहीं यह नहीं कहा गया है कि जो शराब घोटाला है उससे बिल्कुल कहीं से भी दोष मुक्त है। अरविंद केजरीवाल का मामला अभी तक फंसा हुआ है, वो जेल में ही है क्योंकि कुछ कुछ चीजें ED और CBI लाके दे देती है कि ये एक चीज है जो अभी रह गई है। अब इससे आगे की बात है, आज तारीख कितनी हो गई? 9 अगस्त, 15 अगस्त 6 दिन में है।
9 अगस्त,
तो आतिशी जी रो रही थी, अब झंडा कौन फहराएगा भाई?
आशय झंडा कौन फहराएगा?
झंडा फहराने के लिए क्या जरूरत थी अरविंद केजरीवाल को? अभी तो पता था ना उनको कि आज ही जमानत की याचिका है मनीष सिसोदिया की, और मनीष सिसोदिया जेल से छूटकर आते उससे पहले ही जेल से चिट्ठी भिजवा दी कि मैंने एलजी को कह दिया है कि आतिशी फहराएंगे।
हम्म
भाई त्यागपत्र दे दो पहली बात तो, और नहीं होगे तो जो सीनियर मोस्ट मिनिस्टर होगा वो करेगा, और नहीं तो एलजी तो है ही है। ये क्या जरूरत थी कि 9 अगस्त को मनीष की जमानत के पहले कह देना? और इसमें आप कुछ भी कहें लेकिन मन में तो आता है, कोई ये कह दे कि नहीं नहीं हम भी जानते हैं आतिशी मनीष जी की ही एकदम जिसको कहें कि पटु शिष्या रही हैं, पूरा काम जो एजुकेशन का पूरा काम था वो सब वही करती रही हैं, उन्हीं के साथ पूरी टीम थी। लेकिन अब उससे आगे की बात है भाई, आरसीपी सिंह भी तो नीतीश कुमार के एकदम शिष्य ही थे।
तो आप झगड़ा लगा रहे हैं पार्टी में।
नहीं नहीं, एकनाथ शिंदे उद्धव ठाकरे के यहाँ नीचे बैठते थे, कई बार हम सुनते हैं।
अरे वो रो रही हैं, आप, आप देखना ही आपके सामने।
अरे तो आपने शिंदे साहब को नहीं रोते हुए देखा है उद्धव जी के लिए? ऐसे ही रोते थे वो। और एक दो नहीं, ऐसे जाने कितने उदाहरण हैं।
हम्म
लेकिन जब सत्ता आ जाती है तो फिर
अब देखिए आज तो बाहर आएंगे, उसके बाद सरकार में कब आते हैं सब देखना। अच्छा वैसे सरकार में आगे करेंगे क्या?
नहीं, लेकिन
सॉरी, एक आप ये तो सरकार में कैसे आ जाएंगे भाई?
सरकार में कहाँ है अभी? अभी तो मंत्री नहीं है
नहीं नहीं नहीं, अरे वो तो कुछ
सरकार में है नहीं ना।
ना।
नहीं कर सकते,
सीएम दफ्तर जाने पर रोक है, सचिवालय जाने पर रोक है,
विधायक है, इस्तीफा दे चुके हैं।
पासपोर्ट रख ले, वो अभी उनको उसी
हाँ तो ये कुछ नहीं कर सकते।
पासपोर्ट की बात नहीं है। और अभी तो मंत्री
तरह से देखा जा रहा है।
हाँ
अभी
नहीं है ना वो।
लेकिन मैं
मंत्री नहीं है सर,
अब मंत्री बनेंगे कैसे?
ये कह रहा हूं कि जरूरत क्या थी ये करने की,
सीएम अंदर है।
हाँ।
ये करने की जरूरत क्या थी अरविंद जी को कि झंडा कौन फहराएगा? ये विवाद का कोई विषय था?
हम्म
ये विवाद का विषय नहीं था। मैं बस इतना, मतलब मेरे मन में इच्छा आई, और तो बाकी प्रश्न है, कई विद्वजन है जवाब देंगे।
समीर जी बताएंगे।
मनीष सिसोदिया जी के बाहर आने का मतलब?
देखिए, आम आदमी पार्टी को तो राहत की बात इसमें कोई दो राय नहीं कि दोनों प्रमुख अंदर थे, केजरीवाल भी अंदर थे, मनीष सिसोदिया भी मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री दोनों अंदर थे।
फिर आप विवादास्पद बयान दे रहे हैं।
लेकिन
नहीं नहीं, रुक जाइए, मैं आपको रोकूँगा समीर जी, विवादित बयान मत दीजिए। संजय सिंह आपको प्रमुख नेता नहीं लग रहे हैं?
नहीं, वो संगठन के प्रमुख है, सरकार में तो दोनों प्रमुख थे,
आप लोग लगातार मैं देख रहा हूँ ना कि
इन दोनों के सामने कोई और प्रमुख नहीं है, कहने में कोई कोई वो नहीं है।
कोई प्रमुख नहीं, ये दो ही है
मनीष सिसोदिया, अरविंद केजरीवाल दो लोग टॉप पर हैं।
बस, ये दो सरकार और संगठन के चेहरा यही आम आदमी पार्टी का।
संजय सिंह इतना नारा लगाते हैं, आप लोग उनको नेता नहीं
अब सबसे बड़ी समस्या ये है सर, मनीष, अब मनीष सिसोदिया मंत्री तो है नहीं, खाली विधायक है, तो क्या अब अरविंद केजरीवाल इन्हें मुख्यमंत्री बनाएंगे? क्योंकि अभी तक तो अंदर थे। अरविंद केजरीवाल अंदर, मुख्यमंत्री अंदर है, पूरा दिल्ली का काम, प्रशासनिक काम रुका हुआ है। सुप्रीम कोर्ट इसमें टिप्पणी कर चुकी है कि ऐसे पद पे मुख्यमंत्री को बहुत लंबे समय तक गैर हाजिर नहीं रहना चाहिए। एलजी कह चुके हैं, दिल्ली के सारे निर्णय पेंडिंग पड़े हुए हैं, अगले साल विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, तो क्या कैबिनेट की मीटिंग नहीं हो रही?
हम्म कैबिनेट की मीटिंग नहीं हो रही कई महीनों से।
तो क्या अरविंद केजरीवाल, जिनको किसी पर भरोसा नहीं था, क्या मनीष सिसोदिया पे जो इतना भरोसा करते थे कि सारे बड़े विभाग उनके पास थे, वो उप मुख्यमंत्री थे, तो क्या अब वो इस्तीफा देंगे और मनीष सिसोदिया को मुख्यमंत्री बनाएंगे?
इस्तीफा देके फायदा क्या सर? इस्तीफा नहीं, सीएम को लेकर तो सिचुएशन जहां थी वहीं खड़ी है ना। ये नहीं बन सकते, ये मंत्री भी नहीं बन सकते।
नहीं, अगर वो कह सकते हैं ना, नहीं मुख्यमंत्री बन सकते हैं ना सर, अभी तो अब तो
नहीं, कैसे नहीं बन सकते मुख्यमंत्री?
अरे बन के
बेल मिल गई है इनको ना।
नहीं नहीं नहीं, तो अरविंद
करेंगे क्या जब ये सचिवालय नहीं जा सकते?
नहीं,
जी कहाँ जा रहे हैं? कम से कम बाहर तो हैं, सचिवालय बाहर लगा लेंगे अपना कुर्सी, बैठ जाएंगे वहीं।
हाँ, आप कह रहे हैं बन जाना चाहिए इनको।
मैं कह रहा हूं जिस तरह से जेल से जनतंत्र चल रहा है, ये सब हम लोग जो बात कर रहे हैं मर्यादा वाली बात कर रहे हैं।
ये अभी जब ये कंडीशन ऐसी कि मुख्यमंत्री अंदर है, अगर मुख्य, मुख्यमंत्री कहेंगे कि भाई मैं मनीष सिसोदिया को मुख्यमंत्री बना रहा हूं, तो हो सकता है उनको अनुमति मिलेगी कि आप कम से कम एलजी के साथ बैठक करो, आप सचिवालय मत जाओ, लेकिन एलजी के संग आप घर जाके बैठक कर सकते हो, कोई निर्णय ले सकते हो, कैबिनेट की बैठक ले सकते हो।
वो अगली पिटीशन
हम्म ये तो आप लोगों के मन में ये बात है क्या कि केजरीवाल साहब को बेल नहीं मिलने वाली जल्दी?
मुझे लग रहा है अब एक प्रश्न आने वाला है, मुझे लगता है अभी इतने आसानी से मिलने नहीं वाली है। अभी देखना होगा कि क्या केजरीवाल उसके लिए अपनी कुर्सी छोड़ते हैं कि नहीं छोड़ते। लेकिन मनीष सिसोदिया को जिस हिसाब से सुप्रीम कोर्ट से राहत मिली है, मुझे लग रहा है ये आम आदमी पार्टी के लिए एक बड़ी खबर होगी कि अब चुनाव में भी जाना है। और जिस तरीके से बिल्कुल सत्रह महीने हो गए थे, सत्रह महीने हो गए थे, अब ये देखना होगा कि आप बाहर आने के बाद अभी तो दो चार दिन आराम करेंगे, संगठन को समझेंगे कि अब पार्टी में कौन है कौन नहीं है, कौन पार्टी चला गया है, कितने विधायक बचे हैं।
इनको तो लोग लगभग भूल गए थे, पार्टी भी बात करना बात ज्यादा नहीं करती थी अरविंद के बारे में। हम्म
अब तो पूरी पार्टी बदल गई सत्रह महीने के अंदर जो स्थितियां बनी है।
आप कह रहे हैं कि अरविंद केजरीवाल को इस्तीफा देकर इनको मुख्यमंत्री बना देना चाहिए।
बिल्कुल अरविंद केजरीवाल को इस्तीफा देके मनीष सिसोदिया को मुख्यमंत्री बना देना चाहिए।
ठीक, बोलिए सर।
ये दो महत्वपूर्ण बातें, पॉलिटिकल बात तो काफ़ी सारी हुई और समीर जी की बात से मैं सहमत हूँ कि अब आपने जहाँ से शुरू किया, एक्चुअली ये आग आपने लगाई जब आपने कहा कि वो डिफेक्टो चीफ मिनिस्टर हैं थे ना, तो डिफेक्टो चीफ मिनिस्टर को अब रियल चीफ मिनिस्टर बनाने का एक मौका है।
थे
और ये अरविंद केजरीवाल जी के लिए बड़ा मौका इसलिए भी होगा क्योंकि जो उनके पिछले पॉलिटिकल करियर में जितने लोग उनके मित्र लोग रहे, जो विश्वसनीय रहे, जो ताकतवर रहे, उन सबको बाहर किया गया पार्टी में से।
हम्म
चाहे वो जो भी है मतलब, लेकिन बाहर कर दिया गया तो वो उस छवि में ये कि भाई जो सबसे ताकतवर होता है उसको बाहर कर दिया जाता है।
पीट पीट के।
मनीष जी पर उनका बड़ा भरोसा था, है भी, मुझे नहीं लगता कि हमसाया है तो।
हमसाया है सर, ये तो हमसाया है।
और उप मुख्यमंत्री रहे अरविंद जी ने तो अपने पास एक भी विभाग नहीं रखा, उसका नतीजा सिसोदिया जी को भुगतना पड़ा आबकारी मंत्रालय में कि उन्होंने साइन किए या जो भी हुआ वो मसला है।
हम्म
तो अब क्या होगा, क्या सरकार में एक मौका हो सकता है कि उनको मुख्यमंत्री बनाया जाए, और खासतौर से चुनाव आ रहे हैं तो उस पर भी काम हो और दिल्ली के जो काम है वो भी आगे बढ़ पाए। जो सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया है कि सचिवालय नहीं जा सकते तो वो तो पिटीशन डाल सकते हैं।
हम्म। नहीं, लेकिन पार्टी केजरीवाल जी की जेल को तो एक अलग लेवल पर ले गई है ना, कि वो तो मतलब वो वो तो मोदी सरकार का राजनीतिक विद्वेष का मामला है ना, तो वहाँ इस्तीफा कैसे दिलवा देंगे वो?
हाँ हाँ ठीक है, नहीं वो ठीक है, लेकिन अरविंद जी अरविंद जी इस बात को कह सकते हैं कि भाई मैं रहता हूं, लेकिन ये यहाँ पर दिल्ली को ठीक करने के लिए देखिए, लेकिन ये पॉलिटिकल मसला, लेकिन
दिल्ली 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 की जनता को भी याद तब आती, मतलब दिल्ली की जनता की याद तब आती है सबको जब कोई क्राइसिस होता है।
क्राइसिस होता है।
ठीक है, बाढ़ निकल गई, गर्मी निकल गई, अब अगला क्राइसिस आने वाला है जब यहाँ ये भी धुएँ का चैम्बर बनेगा, उसमें भी थोड़ा टाइम है, दो तीन महीने का टाइम है दिसंबर में।
हाँ अब खत्म हो गई बात, अब बात खत्म हो हाँ तब, लेकिन अभी वो दिसंबर आएगा। लेकिन मैं दूसरी बात कह रहा हूँ सर, इस फैसले पर भी हमें चर्चा करनी चाहिए। जो फैसला आया है 17 महीने के बाद वो निकले हैं, और सुप्रीम कोर्ट ने जो ऑब्जर्वेशन दिए ना, वो हमारी देश की जो लोअर कोर्ट्स हैं, हाई कोर्ट्स हैं और इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी हैं, उनके लिए सबक है।
हम्म जी सर,
उसको नॉन सीरियसली मत लीजिए।
नहीं नहीं सर, बस आप कंक्लूड करने का टाइम कम है सर की बात भी लेनी
सुप्रीम कोर्ट ने जो सुप्रीम कोर्ट ने जो बात कही कि bail is rule and jail is exception, वो तो ठीक है, और उन्होंने कहा कि क्यों हिचकते हैं हमारे लोअर कोर्ट्स और हाई कोर्ट्स बेल देने में, और उस वजह से यहाँ पर नंबर बढ़ रहा है, पहली बात।
बेल देने में,
दूसरी बात, जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी पर उन्होंने कहा कि ये आप बहाने नहीं लगा सकते कि उनकी अर्जियां थी नहीं थी, 18 महीने 17 महीने किसी को भी आप जेल में नहीं रख सकते क्योंकि आपका काम पूरा नहीं हो रहा, आप ट्रायल पर नहीं आ रहे।
ठीक है।
तो इन सब बातों पर भी गौर करना चाहिए, कोर्ट्स को भी करना चाहिए, क्योंकि हर दिन जो काम लोअर कोर्ट कर सकता है वो सुप्रीम कोर्ट कर रहा है।
नहीं वो तो बात सही है, दोषी थोड़ी करार दे दिए गए हैं, किस बात से जेल में है डेढ़ मतलब डेढ़ साल आपने अपनी जांच पूरी कर ली, चार्जशीट हो गई, सब कुछ हो गया, आप आप मुकदमा शुरू नहीं कर रहे हो तो फिर कब तक आप इनको जेल में रखेंगे?
जी हाँ, ट्रायल शुरू नहीं हुआ।
नहीं नहीं, सुप्रीम कोर्ट हमारे देश के संविधान का अभिभावक है, उसको कोई भी टिप्पणी करने का अधिकार है, लेकिन लोअर कोर्ट और हाई कोर्ट भी केस के मेरिट और दिमाग पर ही काम करता है। ज़्यादातर इस देश के निन्यानवे प्रतिशत से ज़्यादा मामले वहीं निपटाए जाते हैं। ये सुप्रीम कोर्ट को भी ध्यान रखना है। अगर यही है तो सुप्रीम कोर्ट को आदेश देना चाहिए था कि भाई ठीक है, छह महीने में इसका ट्रायल पूरा करो, वो तो उन्होंने दिया नहीं है। और अगर एजेंसी की समस्या है, जिस जिस आधार पर उन्होंने बेल दिया है, देखिए हम, मैं व्यक्तिगत रूप से और हमारे साथी इंक्लूडिंग मनीष सिसोदिया भी पहले हम लोगों के साथ बहुत आंदोलन में रहे, हम लोग ये मानते थे कि जमानत केवल जिससे देश को खतरा हो, जो टेररिस्ट हो, ऐसे केसों में जमानत नहीं मिलना चाहिए, नॉर्मल जमानत होना चाहिए, उस पर रेस्ट्रिक्शन लगाइए कि वो कहां जा सकते हैं, नहीं जा सकते हैं। इसलिए जमानत मिलना आम आदमी पार्टी तो इसको शुरू कर दिया है कि जैसे वो रिहा होकर के आ गए हैं, बड़े हो गए हैं और ये अटैक शुरू होगा, मोदी जी ये करेंगे।
बरी हो गए।
लेकिन मनीष सिसोदिया जब जेल के अंदर गए थे, जिस परिस्थिति में उनको त्याग पत्र देना पड़ा था अपने मंत्री पद से, वो ऐसी कथा थी जिसमें लगा था और एक संदेश भी आया था इनके साथियों के द्वारा, आपके व्यक्तिगत संबंध हो, कि अरविंद केजरीवाल ने जानबूझकर इनको जो है कैनन फॉडर बना दिया है कि आप जाओ, आप ध्वस्त हो जाओ, हम सब लोग बचे रहेंगे। तो वो जो अंदर का भाव है वो अब कैसे प्रकट हुआ, क्योंकि इस समय तो सबको बचना है साथ साथ, और सबको आप लोग जो बता रहे थे ना कि ये कोई अरविंद केजरीवाल के साथ कोई भी सेकेंड मैन नहीं होता है, अरविंद केजरीवाल सिंगल मैन होते हैं, बाकी को यस मैन होकर रहना पड़ता है, जो उनका कैरेक्टर हमने देखा।
जी। एक करेक्शन मुझे दिया गया है कि सचिवालय जाने पर रोक नहीं है।
नहीं, रोक नहीं है। अब ये, ये, ये अरविंद केजरीवाल से अलग है इनका, ये सचिवालय जा सकते हैं, ये राजनीतिक इनकी गतिविधियां पर कहीं कोई रोक नहीं है।
ठीक है।
इसलिए वो पहले ही हमने देखा, आपने कहा तो मैं चुप हो गया था क्योंकि हमने, हमने ट्वीट भी कर दिया था ये, तो उससे तो ये गतिविधि जा सकते हैं।
अब मुझे मुझे अब मेरी टीम ने बताया था बहरहाल हाँ करेक्ट हो गया।
अगर अरविंद केजरीवाल चाहे तो इनका शपथ ग्रहण भी हो सकता है और शपथ ग्रहण करा करके राज्यपाल पर निर्भर करता है कि ये आगे, आगे काम कर सकते हैं। लेकिन अरविंद केजरीवाल बाहर रहते हुए मुझे संदेह है कि मनीष सिसोदिया को शपथ ग्रहण कराएंगे बाहर रहते हुए।
ठीक है, ओके सर, ठीक।